डीजी फॉर्ट एक यूटूब चैनल को सब्क्राइब कर लीजे, बैल एक अंदबा लीजे, नोटिफिकेसन आइकोन क्लिक कर लीजे, लाइक कर दीजे इस वीडियो को और सेयर कीजे, 313 नंबर के टेक नियूस पे आपका स्वागत है, एक बार फिर बोर रहा हूँ, डीजी एप, प्राइम वीडियो और सोनी लीव एप जो है, इन तीनों एप का डेडिकेटेड बटन दिया गया है, रिमोट पे और 40 वाट का स्पीकर भी दिया गया है, USB 2.0, HDMI 2.0 का सपोर्ट दे दिया गया है, अच्छी बात है, कंप्रेसिवम थोड़ा सा कस्टमाइज आपको कर करके दिया गया है, Microsoft ने अपने फाइल अपलोट करने के साइस को इंक्रीज कर दिया है, अब इसके मैकसिमम लिमिट हो गई है, 250 GB जो की काफी बड़ी लिमिट कर दी गई है, और इसमें अब आप 4K और 8K वीडियो भी अपलोट कर पाएंगे, MacBook Pro 2021 वाला जो मॉडल आने वा काफी पीपल्स ऐसे हैं, जो टच बार को यूज भी नहीं करते हैं, और इस बार MacBook Pro 2021 जो है, दो साइस में आ सकता है, 14 इंच और 16 इंच पे, एपल का जो इंडिया वाला इस्टोर है, उस पे आपको 45,000 के स्वापिंग से उपर करने पर 5000 का cashback का लीस्ट आ चुका है, तो इसाब, एपल is a big brand, तो आप ट्राई कीजिए, इवेन आप कोई भी phone वागरा भी लेंगे, तो आपको तो 45,000 से तो costly पे करना पड़ेगा, तो इसी बहाने आप 5000 अपना बचा लेंगे, चेक लिजिए, यूटूब पे अब आपको voice command का feature आ चुका है, यानि की desktop वाले variant पे, अगर आप YouTube प्ले करती हैं, तो आप voice command के through search out कर सकते हैं, ये वैसे काफी time से, लंबे समय से approximation, डेड़ साल से बीटा stage पे था, अब finally जा के कहीं launch हुआ है, तो अच्छी बात है, desktop users को भी इस चीज़ का मज़ा मिल पाएगा, वायो का comeback हो चुका है, अगर आप भुल चुके होंगे वायो कौन था, तो ये दरसल सोनी का ही, सबसीडरी ब्रेंड था, laptop segment के लिए, और ये I think नियली 2008 है, 2010 के बास से गायब हो चुका था, मार्केट से, अप्रोक्सिमेशन 10-12 साल के बाद ये comeback किया है, और इस बार दो laptop आया है, वायो का E15 जो की 67,000 price value के साथ आया है, वायो का SE14 जो है, ये 85,000 की price के साथ आया है, इसमें आपको Intel भी मिलता है, AMD model भी मिलते है, जो model आपको अच्छा लगता है, आप वो ले सकते हैं, फुल एलुमिनियम प्रीमियम लेस वाले laptop बनाया गया है, साड़े 15 इंच का है, लेल लाइन पे आज से, जीरो लगाके ही आप किसी भी mobile नबर पे डायल कर पाएंगे, ये काफी समय से, वैसे November 2020 से ये लीक आ रहा था, कि इस टाइप का changes आने वाला है, सो आज एंडिया पे ये लागू हो चुका है, ट्राइ ने कर दिया है, तो आप चेक कर लिजिए, और जीरो लगाके अब यूज करना चालू कीजिए, Amazfit GTR 2E, Amazfit GTS 2E, इन दोनों स्मार्ट वाच का launch date सामने आ चुका है, 19 जन्वरी को ये launch होने वाला है, इंडिया मार्केट के लिए, सेमसन का Galaxy Bird Pro TWS, इसमें आपको मिलता है Intelligent Active Noise Cancellation, और इसे launch किया गया है, इंडिया पे 16,000 रुपए के price value के साम, सेमसन का Galaxy Smart Tag, Smart Tag Plus, ये दोनों को भी launch कर दिया गया है, Smart Tag की price रखी गई है, 22 रुपए, Smart Tag Plus का price रखा गया है, 29 रुपए, ये basically उन RC लोगों के लिए है, जिनको बिल्कुल भी काम नहीं करना है, जिनको अपने products कहां रखे हैं, even वो भी याद नहीं रहता है, उन जैसे भुलकर लोगों के लिए ये feature दिया गया है, और अगर आप अच्छे user हैं, तो आप इस tag का सहीं इस्तमाल कहां करेंगे, आप जैसे ज़्यादा traveling करते हैं, आपने इसे अपने luggage compartment पे रख दिया है, कि हाँ भी मेरा luggage बाइचांस अगर चोरी हो रहा है, इस्टोल हो रहा है, तो फिर आप इसे use कर सकते हैं, और most of the people अपने भुलकर पंती या फिर अपने आलसी पना को बचाने के लिए ये tag को use करेंगे, WhatsApp पे जो आर्ची वाला feature आथा उसे rename किया जा रहा है, या फिर बोला जा रहा है, थोड़ी सी modify किया जा रहा है, अब वो हो जाएगा, read letter वाला feature और इस feature को आप अगर use करना चाहें, तो कर सकते हैं, अधरवाइस छोड़िए, हटाईए, WhatsApp को पहली बार इंडिया पे legal action का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि WhatsApp की नई policy जो है, ये privacy जो है, इस पे बहुत बड़ा सवाल उठा देती है, तो अब देखते हैं, क्या Indian government कुछ street action लेती है, WhatsApp पे, या WhatsApp चुपके से बचके निकल जाता है, Asus का Expert Book B9, Asus BR110C, Asus Expert Center D7, ये जो laptop है, ये launch हो चुका है, इसमें 66Wh की battery दी गई है, जो की 13 घंटे तक चलेगा, और इसमें भी आपको Heavy Series के भी laptop मिलते हैं, Heavy Series In The Sense, AMD के Ryzen 5000 वाले, Intel के 11th इंजरूरेशन वाले, तो आप जिस भी तरीके से combination आपको अच्छा लगता है, आप उसे purchase कर सकते हैं, Xiaomi का folding phone का prototype leak सामने आचुका है, live leak पे, जी हाँ, China के ही website पे आचुका है, और China पे किसी बंदे ने इसे use कर रहा था, train पे जा रहा था वो, और उसे spot हो चुगा है, तो देखते हैं, वैसे तो काफी low budget का ये, और low quality वाला लग रहा है, देखने पे बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है, इसके कुछ expects के hint आये है, वो है MIUI 12, 256 GB internal memory, Windows का 10X वाला variant जो है, ये finally launch कर दिया गया है, ये project चल रहा था, early 2029 से, मतलब एप्रोक्स दो साल के बाद इसे launch किया गया है, ये बीच में आया था, बट ये था multi screen वाले platform के लिए इसे बनाया गया था, अब completely redesign किया गया है, और अब आप इसकी use कर सकते हैं, low budget वाले, hardware पे, even Chromebooks वाएकर अपे भी आप इसे install कर पाएंगे, तो अच्छी बात है, कुछ हमें नया तो देखने को मिल रहा है, Microsoft की तरप से, MSI ने भी अपना notebook series को refresh किया है, NVIDIA RTX 30 graphic card के साथ, और इसमें आपको बहुत सारे gaming model मिलते हैं, जो कि premium level वाले भी मिलते हैं, और price तो खेर, काफी high segment size पर ही जाएगी, क्योंकि 30 series का graphic card लग गया तो, तो आप अगर premium gamer हैं, तो notice कीज़ें, दरवाइस ignore मारी हैं, Huawei ने 90 patent खरीद लिया है Blackberry से, जी हाँ, दोनों ही company का तो future dama doll होई चुका था, Huawei का तो जब से US ने धक्के देके निकाला है तब से Huawei का तो पत्ता साफ हो चुका हैं, और Blackberry तो already खता हो चुका है, तो भाई दोनों company ने सोचाए कि चलो भाई एक दूसरे से patent patent share किया जाए, थोड़े बहुत पैसे कमाए जाए, तो Blackberry ने भी अपने 90 patent को बेचा है Huawei को, और i button चेक कीजे, comment कीजे, thank you, have a nice day.